हेलो ट्रीडर्स एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है बेस्ट इन मार्केट के एक और नए वीडियो पर तो दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब कर लीजेगा और हमारे पुरानी वीडियो को भी एक बा क्याले अभी स्टॉक का रेजल्ट आया है नेट प्रॉफिट आपको लगब लगब पिछले साल के कमपैरिजन में डबल होते हुए देखने को मिल गया है यह आप क्लियरली यहाँ पर हेड्लाइन में देखकर के समझ गए होगे कि टू फोल्ड मतलब टू टाइम्स हो चु प्रॉफिट बुकिंग है उन सब चीजों के बेसिस पे है लेकिन यह स्टॉक आपको लॉंग टम में बहुत जबरदस्त पैसा बना करके देगा ही देगा तो अब हमारे लिए इंपॉर्टन चीज यह है कि क्या हमें कल के दिन इस स्टॉक को तुरंत करेंट मार्केट प्रा करेंगे तो अब वीडियो को बिना स्किप किये हुए पूरा एंड तक देखिएगा चलिए अब डारेक्टली हम लोग बढ़ते हैं चार्ट की तरफ यह चार्ट मैंने आपके साथ कुछ दिनों पहले भी शेयर किया था और आपको इग्जैक्ली जो लेवल बताये थे वही लेवल बहुत इस्ट्रिक्ली फॉङ हुँ हैं अब क्या फॉङ है है यह समझने के कोशिष करो मैंने आपको कहा था कि इस स्टॉक को आपको कब बाई करना है इस लेवल पर मतलब यह वाला जो लेवल है 35 रुपय के आ आसपास का लेवल आपको यहाँ पर बाइ करनने के ल अल्मोस्ट यहां पर आपको 400 से 500 पॉइंट मिलने वाले थे, बहुत क्लियरली आपको बताया था कि 3980 से लेकर के 4280, यह एक क्या है, रेजिस्टेंस जोन है, यह अभी भी वैलिड है, अभी भी यह वैलिड है, इसलिए मैं इसको आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, बहुत ध्य 215, यहां पर stop loss कितने points का था, 200 points का, 200 points का stop loss और target था 480, यहां पर आप clearly देख सकते हूँ कि हमारे risk to reward कितना था, 1-2 से भी थोड़ा ज़ादा ही था, लेकिन यहां पर आपके target बहुत easily achieve हुए, stock ने यहां पर hit किया, और resistance ले करके stock वापिस से नीचे आना start हुआ, अब आप आपको क्या करना है, यह चीज़ clearly समझ के चलो, अब जिन लोगों ने उस समय swing play कर लिया, या entry बना करके अभी भी रखे हुए हैं, तब आपको क्या करना है, इन सारी चीज़ों पर detail में, चलो discussion स्टार्ट करते हैं, अब देखो यहां पर एक black color की line मैंने mark करके रखी है, इस black color की line के उपर stock, दो बार यहां पर support ले चुका है, पीछे भी एक दो बार इसी जगह पर support लेने की कोशिश किया है, यह सब minor support है, इनको हम लोग ignore कर देते हैं, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना कि हम लोग जो analysis कर रहे हैं, वो weekly time frame की analysis कर रहे हैं, अब यहां पर आपको clearly द important level होने वाला है, क्यों important level होगा, क्योंकि अगर stock इसके नीचे fall करता है, तब आपको यह stock थोड़ा सा और किरावट और pain दिखा सकता है, लेकिन लेकिन यहां पर आपके लिए एक important चीज़ यह जानना है, कि क्या आपको इस level पर अब sell कर देना है, या stop loss डाल करके निकल जान क्यों modify करेंगे, क्योंकि chart अपने आप adjust हो रहा है, तो हमें भी chart के according adjust होना परता है, ना कि अपने price के according chart को adjust करना होता है, तो इसलिए अब समझ के चलो pattern क्या form हो रहा है, important pattern यही है, आपको मैंने बताया, यह वाला pattern, यह pattern जैसे ही break होगा, आपको एक बहुत शानदार upward rally दे safe entry लेना चाहते है, तो safe entry लेने वालों के लिए important point कौन सा है, 42.80, बैले 180 रुपए के ऊपर, जैसे stock आपको निकलता हुआ दिखाई दे, आपको entry बनाने के बारे में plan करना है, लेकिन कुछ लोगों के दिमाग में यहाँ पर यह चल रहा होगा कि अभी इस zone में जहाँ पर ह हो सकता है, मैं तेजी भी देखने को मिल जाए, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ समल के चलो, entry बनाने के लिए, यहाँ पर मैं बिल्कुल भी मनानी करूंगा, आप entry बना सकते हो, लेकिन quantity कम रखिएगा, quantity कम क्यों रखिएगा, उसके पीछे का भी logic बताता हूँ, अगर stock यहा और केवल 2800 रुपे के आसपास के level पर ही quantity add करनी है, या average करनी है, यह level बहुत important है, अब इसको note करके रख लो, यह उन्हों लोगों के लिए है, जो लोग अभी के समय में current market price पर risk लेने के लिए तयार है, जिनको risk लेना है, उन्ही को जादा profit भी होगा, और उन्ही के लिए situation भी होगा, आपको पता है कि जादा risk लोगे तो जादा reward मिलता है, लेकिन risk calculated होना चाहिए, इसलिए यहाँ पर मैं कहा रहा हूँ कि जो quantity आपको यहाँ पर नीचे के level पर अपनी quantity रखनी है, यह quantity काफी कम रखनी है, जिससे अगर आपको यह stock उपर निकलते हुए देखने क मिलता है, कोई दिक्कत नहीं, आपके profits तब भी बन रहे होंगे, लेकिन आपको safe रखने के लिए अगर नीचे के level पर आता है, तो आपको केवल और केवल यह 2800, exact level बता हूँ तो 2806 रुपए का level है, यहाँ पर मैं लिक भी देता हूँ 2806, यह level है, इस level के पास आपको average करने के बारे में plan करना है, या तो re-entry करने के बारे में plan करना है, यहाँ पर एक चीज़ धियान रखना कि यह जो trend line है, यह trend line break होगी, break होगी तो stock sudden fall करके वापस उपर जाना start करेगा, support बहुत तगड़ा है, अगर आप देखो कि तो यह जो तीनो continuous support है, यहाँ पर यह 2800 करोगे, यह stock एक multi bagger stock आपको return देगा ही देगा, अभी की समय में यह stock का जो price है, वो 3300 से 3400 के आसपास मैं मान लेता हूँ, 3400 रुपीज के आसपास इस stock का current market price चल रहा है, लेकिन इस stock के अंदर हम लोग जो target expect कर रहे हैं, वो काफी लंबे target और काफी दूर के target है, मेरे इस इस stock के अंदर जो first target हम लोग expect करके चल रहे हैं, वो 6700 से लेकर के 6800 का target expect करके चल रहे हैं, seriously, यह double है, अपने price से अगर आप देखो कि तो almost double के price तक हम लोग इस stock के अंदर target expect करके चल रहे हैं, और seriously, DMART अब भी के समय में आपको बहुत ही जादा सस्ते valuations पर देखने को मिल तो इसलिए अगर आपके पास भी DMART है, तो आप इस stock को बिंदास hold करके चलिए, बिलकुल भी घबराने के जरुवत नहीं है, आप इस stock को long term के लिए hold करके चल सकते हो, बताये हुए levels पर ही average करने के बारे में plan कीजेगा, बीच में कहीं कूद के वाई करोगे, तो आपको य यह नहीं समझ मैंगा कि stock ऊपर जा रहा है, कि stock नीचे जा रहा है, तो इसलिए जो levels बताये हैं, वहाँ पर maximum probability है कि stock वहाँ से आपको एक reversal दिखाने के कोशिश करेगा, और इसी वज़े से जो levels आपको बताये हैं, उनको strictly follow कीजेगा, I hope इस वीडियो में बताये कि सारी अपने दोस्तों साथ share कीजेगा, और अगर चैनल पर first time आये हैं, तो चैनल को subscribe करना मत भूलिएगा, फिर मिलोगा एक वार ऐसी वीडियो ले करके, तब तक के लिए धन्यवाद